Samsung M12 में कीबोर्ड Change Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस के जो कीबोर्ड है उसको आप चेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको जो है कीबोर्ड चेंज करना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले जो है प्ले स्टोर में जाके कोई भी कीबोर्ड डाउनलोड कर लेना है जो कि आप यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर आपने डाउनलोड कर रखा है ऑलरेडी और लेकिन आप यहाँ पे सेट नहीं कर पा रहे तो आप इस वीडियो को देखें। मेरे पास दोस्तों ऑलरेडी दो यहाँ पे कीबोर्ड है, तो उसी में दोस्तों मैं आपको स्विच करके बताऊंगा कैसे कीबोर्ड को चेंज किया जाते हैं, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले तो दोस्तों हम जाएंगे अपने यहाँ पे, ठीक है, अपने मैसेज पे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको मैं शो करके बताना चाहता हूँ कि मेरा कीबोर्ड जो है अभी फ़िलहाल कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो यह है दोस्तों गूगल की तरफ से जी बोर्ड, मैंने ऑलरेडी चेंज कर रखा है। तो आपको दोस्तों जाना है यहाँ पे जनरल मैनेजमेंट पर, ठीक है, जनरल मैनेजमेंट। उसके बाद आपको मिलेगा दोस्तों यहाँ पे कीबोर्ड्स, ठीक है, कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करने के बाद आपने जो भी कीबोर्ड को इंस्टॉल किया है उस कीबोर्ड को यहाँ पे जाके ऑन कर लेना, ठीक है। इस कीबोर्ड को जाके यहाँ से ऑन कर लेना। ऑन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ ऊपर में जो डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है, ठीक है, डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड में। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जीबोर्ड या फिर जो भी आपके पास कीबोर्ड है उसको सेलेक्ट कर लेना है एंड then change हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो कीबोर्ड है अगर आपको चेंज करना है तो आप सिंपली दोस्तों इस सेटिंग का मदद ले सकते हैं, ठीक है। इस सेटिंग की मदद से दोस्तों आप जो है बिल्कुल आसानी से कीबोर्ड को जो है इनेबल भी कर पाओगे। इनेबल करने के बाद आप उसको अप्लाई भी कर पाओगे, ठीक है। पहले आपको कीबोर्ड को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपका कीबोर्ड को जो है वहाँ पे चेंज कर लेना है। उसके बाद कीबोर्ड सेट हो जाएगा। नेक्स्ट पे दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा। जब आप कीबोर्ड को ऑन कर लेते हैं अच्छे से तो यहाँ कॉर्नर पे आप देख सकते हैं बैक बटन के सामने में जो आपको कीबोर्ड दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करने के बाद भी दोस्तों आप यहाँ पे कीबोर्ड को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। शॉर्टकट तरीका है। तो गूगल वॉइस टाइपिंग या फिर एसएमएस कीबोर्ड आप वो सब टाइप कर सकते, वो सब यहाँ पे दोस्तों सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, बैक बटन के सामने में जो कीबोर्ड है उसमें क्लिक करके। तो ये है दोस्तों कीबोर्ड चेंज करने का तरीका। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा। Thanks for watching.